आज मैं आपको मेरी माँ के ज़माने की एक ऐसी रेसिपी बनाना बताऊंगी जो मेरी मम्मी ज़्यादातर मौसम बदलने के समय बनाती थी। इसी के साथ मैं मेरे घर में इसे किस तरह से इस्तेमाल करती हूँ वो आपको इसी वीडियो में बताऊंगी। तो नमस्कार, Papa Mummy Kitchen में आप सभी का स्वागत है। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक सूखा नारियल लिया है, ये पानी वाला नारियल नहीं है। इस तरह का नारियल पसारी की दुकान पे आराम से मिल जाता है। इस नारियल का वजन लगभग 200 ग्राम है। इस चीज़ का आप ध्यान रखें, नारियल कहीं से क्रैक वगैरह नहीं होना चाहिए, साबुत होना चाहिए। मैं यहाँ पर एक नारियल से रेसिपी बना रही हूँ। मेरी माँ हमेशा 2 से 3 नारियल से बना करके तैयार करती थी, जिससे पूरे परिवार वाले आराम से खा सके। सबसे पहले हमें इस नारियल को चेक कर लेना है। यहाँ पर मैंने एक बाउल के अंदर पानी लिया है। अब इस नारियल को हम पानी में डाल देंगे। तो पानी में डालने के बाद में इस तरह से आप घुमा घुमा के देख लें, तो जो पोर्शन आपके ऊपर साइड में रहता है घूमने के बाद भी, वो साइड आपको याद रखना है। तो आप देख पा रहे हैं मेरे ये वाला साइड ऊपर है, जहाँ पर किस तरह से लाइन वगैरह है, तो आप इस तरह से याद रख सकते हैं। यहाँ पे इधर से कोई थोड़ा चाकू लेके निशान कर सकते हैं। अभी इसको हम बाहर निकाल लेते हैं और इसको साफ कपड़े से पोंछ लेते हैं। इस तरह का टेस्ट करने का क्या फ़ायदा है वो मैं आपको आगे बताती हूँ। ऐसी काफ़ी चीज़ें होती है जो हमारी माँ, दादी या नानी जो करती है, उसमें हम छोटे होते हैं तो काफ़ी चीज़ें समझ नहीं पड़ती है, बाद में हमें समझ पड़ती है कि ये क्या फ़ायदेमंद है। अभी जो साइड हमारे पानी के अंदर डालते समय ऊपर रहा था उसको मैंने ऊपर साइड में रख दिया है। अभी यहाँ पर एक स्क्वायर निशान लगा देते हैं, इसे आराम से स्क्वायर आप काट सकें। ज़्यादा बड़ा हमें होल नहीं करना है। काटते समय आप अपने हाथ का ध्यान रखें, ये इजीली कट जाएगा। देखिए आराम से कट जाते हैं। तो आप देख पा रहे हैं बहुत ज़्यादा मैंने बड़ा होल नहीं किया है। अभी जो निकला है इसको हम साइड में रख देते हैं। इसके अंदर एक बार आप चेक कर लें, इसमें काला नहीं होना चाहिए। यदि फंगस आया हुआ है तो उसका हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। एक बार मैं आपको टॉर्च लगा के दिखा देती हूँ। तो देखिए अंदर एकदम सफ़ेद लग रहा है, इसका मतलब बिल्कुल साफ है, इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि इसके अंदर आपको थोड़ा भी कालापन दिख रहा हो या फंगस दिख रहा हो तो उसका आपको इस्तेमाल नहीं करना है, वो फायदे की जगह हमारे को नुकसान कर देगा। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मैंने बिल्कुल सूखा नारियल लिया है, फिर भी इसके साइड में आपको थोड़ा थोड़ा गीला लग रहा है। उसका रीज़न ये है कि इसके अंदर से जो फ्रेश ऑयल निकलता है उस कारण से इस तरह से हो जाता है। तो ये ऑयल है हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। अभी इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर मैंने एक बाउल के अंदर 50 ग्राम जितनी बादाम ली है। ध्यान रखें नारियल का वजन हमारे लगभग 200 ग्राम था, इसीलिए इसका क्वार्टर हमें बादाम लेनी है। क्वार्टर मतलब 50 ग्राम जितनी हमें बादाम लेनी है। मैंने यहाँ पर अमेरिकन बादाम ली है। मेरी मम्मी हमेशा मामरा बादाम में बनाती थी, तो आपके पास वो लाई हुई हो तो उसका इस्तेमाल करें। मेरे पास अभी नहीं थी, इसीलिए मैं अमेरिकन बादाम डाल रही हूँ। अभी यहाँ पर मैंने 50 ग्राम जितनी खसखस ली है। ये खसखस भी पसारी के दुकान पे आराम से मिल जाती है और ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है, ब्रेन के लिए भी बहुत अच्छी होती है। ये भी हमने नारियल का एक चौथाई लिया है, यानी 200 ग्राम का नारियल है तो हमने 50 ग्राम खसखस ली है। अभी नारियल को वापस ले लेंगे और नारियल को ऊपर इस तरह से एक फनल लगा देंगे।
जिससे क्या खसखस है बाहर गिरेगी नहीं। ये फनल आपके पास नहीं होते आप चम्मच से भी डाल सकते हैं। आप देख पा रहे हैं नीचे मैंने प्लेट भी रखी है, जिससे गिरेगा तो प्लेट में गिरेगा। तो इस तरह से आप थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालें तो आराम से डाल सकेंगे। ये रेसिपी जब भी मेरी मम्मी बनाती थी तो इसके बनाने का तरीका इतना यूनिक लगता था, तभी हमें मालूम पड़ जाता था कि आज मम्मी कुछ स्पेशल बना रही है। इस तरह से डालेंगे तो देखिए कुछ भी बाहर नहीं गिरता है, सीधा नारियल के अंदर चला जाता है, प्लेट के अंदर कुछ भी नहीं गिरा है। अभी एक बार इसको इस तरह से हिला लें। अभी यहाँ पर मैंने पाँच इलायची ली है, इस इलायची को भी छिलके के साथ इसमें डाल देते हैं, जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और इलायची क्या तासीर में ठंडी होती है, तो जब गर्मी आने वाली हो और उस समय ये बनाते हैं तो उसमें थोड़ी इलायची जरूर डालें। यदि सर्दी आने वाली हो और उस समय आप बनाएं तो इलायची को आप स्किप कर सकते हैं। अभी एक एक करके बादाम को भी इसमें डाल देंगे। बादाम इसके अंदर जितनी जाती है उतनी आप इसमें डाल दें। डालने के बाद थोड़ा सा इस तरह से कर लें, इससे बादाम सब जगह फैल जाएगी। आप जानते हैं बादाम के अंदर बहुत ही अच्छी प्रोटीन की मात्रा होती है, ये हमारे हेल्थ के लिए, दिमाग के लिए बहुत ही अच्छी होती है। काफ़ी बार ऐसा होता है बादाम हम खा नहीं पाते हैं, तो इस तरह से आप बना करके रख देंगे तो आराम से बड़े बच्चे सभी लोग खा लेते हैं। इस तरह से मैंने पूरी 50 ग्राम बादाम को इसमें भर लिया है। यदि थोड़ा बादाम आपके कम भी पड़ जाए तो दो चार बादाम और भी डाल सकते हैं, तो पूरा हमें भर देना है। अभी जो नारियल का पीस ऊपर से हमने काटा था उस पीस को इस तरह से लगा देना है, जैसे हमने काटा उसी तरह से हमें इसमें लगाना है। ये पूरा अच्छे से सेट हो जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखें, आप इसे साफ काटिएगा, जिसमें इस तरह का कोई तरह का लीकेज इसमें नहीं जा सके। अब इस नारियल को हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर एक बर्तन के अंदर मैंने एक लीटर जितना काउ मिल्क लिया है। मेरी माँ हमेशा इसे गाय के दूध नहीं बनाती थी, क्योंकि गाय का दूध हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है, इसीलिए मैं भी इसे हमेशा गाय के दूध में बनाती हूँ। अभी हम गैस को चालू कर देंगे और एक उबाल का वेट करते हैं। अभी दूध में उबाल आ गया है। दूध में उबाल आने के बाद में आँच को थोड़ा धीरे करके इस नारियल को इसके अंदर डाल देते हैं। इस नारियल का जिस साइड में ये कटिंग साइड है, इसको हमें ऊपर रखना है। जैसे जैसे दूध उबलता है, दूध के अंदर नारियल थोड़ा सा हिल सकता है, पर नारियल उल्टा नहीं हुआ है, इसलिए हमने इसको पानी में डाल करके चेक किया था कि कौन सा साइड हमें ऊपर रखना है। इस तरह से स्लो और मीडियम आंच में धीरे धीरे उबाल आते रहना चाहिए। तो आप देख पा रहे हैं साइड में इसके उबाल आ रहा है। यहाँ मैं आपको बता देती हूँ, जब मैं नाइन टेंथ में थी तो उस समय मेरे को हेडेक की काफ़ी प्रॉब्लम थी। जब भी पढ़ाई करने बैठती थी तो मेरे हेडेक बहुत ज़्यादा होता था। तो उस समय मेरे पिताजी के दोस्त थे एक वैद्यराज जी, तो उन्होंने ये नुस्खा बताया था कि आप इस तरह से बना करके खिलाएं तो ये उसको बहुत ही फायदेमंद होगा। और नाइन्थ से लेकर एम ए फाइनल तक मैं मेरे स्कूल और कॉलेज में हमेशा टॉपर थी। और मेरी माँ हमेशा मजाक में बोलती थी, ये नुस्खा मैं तेरे को हमेशा खिलाती हूँ इसलिए तेरे मार्क्स अच्छे आते हैं। पर मैं ये नहीं कहती कि इस तरह का खाने से मार्क्स अच्छे आते हैं या टॉपर बनते हैं, मेहनत तो सभी को करनी पड़ती है। मुझे इसको खाने में फ़ायदा ये लगा था कि ये खाने के बाद में मैं बीमार कम पड़ती थी, इम्यून सिस्टम काफ़ी स्ट्रांग हो गया था, जिससे हेडेक की प्रॉब्लम नहीं होती थी, जिसे रात को जब भी पढ़ना होता था मैं आराम से पढ़ पाती थी, क्योंकि पढ़ने के समय मैं, मेरी आदत थी कि मैं पूरी रात पढ़ती थी। जरूरी नहीं आप हेडेक होने के समय बनाएं, जब भी मौसम चेंज हो, मौसम चेंज होने पे क्या है, सर्दी जुकाम वगैरह जल्दी पकड़ लेते हैं, इम्यून सिस्टम हमारा कमजोर होता है। इस तरह से बना करके आप बच्चों के लिए रखेंगे या बड़े भी खाएंगे तो उसका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रहेगा।
जिससे छोटी मोटी बीमारियां नहीं पकड़ेगी। और इस रेसिपी को मेरी मम्मी सर्दियों के मौसम में अलग तरह से बनाती थी और गर्मियों के मौसम में अलग तरह से बनाती थी। अभी गर्मी का मौसम थोड़ा आने वाला है, इसीलिए आज मैं आपको उसी तरह से बनाना बताऊंगी। और इसी में यह भी बताऊंगी यदि सर्दियों का मौसम हो तो आप किस तरह से बना करके तैयार करें। अभी इसे उबलते हुए लगभग 45 से 50 मिनट हो गए हैं। दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है। दूध का देखिए हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। दूध देखिए रबड़ी की तरह हो गया गाढ़ा। हमें इतना ही पका करके इसे तैयार करना है। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम बाहर निकाल लेंगे। कोई भी आप जरा ले लें, इस तरह से पकड़ के एक प्लेट में निकाल लें। गर्मा गर्म को आपको हाथ नहीं लगाना, थोड़ा ठंडा करने के बाद में आगे का प्रोसेस करेंगे। पीछे जो दूध बच गया है, यदि सर्दी का मौसम हो तो आप इसकी खीर बना के खा सकते हैं और गर्मी का मौसम हो तो इसे ठंडा करके इसका कोल्ड ड्रिंक बनाकर पी सकते हैं। तो इसका मिल्क रोज बहुत ही अच्छा बनता है। अब ये हल्का ठंडा हो गया है। हल्का ठंडा होने के बाद में इसके ऊपर से जो दूध लगा हुआ है उसको पोंछ लेते हैं इस तरह से। तो आप कोई कपड़े से पोंछ सकते हैं या आप कोई टिश्यू पेपर लेके पोंछ सकते हैं, तो आराम से ये साफ हो जाएगा, इसके ऊपर गीला नहीं रहेगा। यदि आप पूरा ठंडा होने का वेट करेंगे तो दूध पूरा चिपक जाएगा, इसलिए हम हल्के ठंडे में इसे पोंछ रहे हैं। पूरे दूध को मैंने पोंछ लिया। अभी इसे हम पूरा ठंडा होने देंगे। अब ये पूरा ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद में इसे हम काट लेते हैं। इसे अंदर से सभी चीज़ें सूखी है, इसके अंदर दूध वगैरह नहीं गया है। और देखिए नारियल काफ़ी सॉफ्ट हो गया है, तो आराम से अभी आप इसे काट पाएंगे। इस तरह से चाकू से काट लें, इजीली कट जाएगा। और सभी चीज़ें देखिए सूखी है इसमें, और नारियल भी अंदर से पूरा सूखा है। तो इस तरह से पकाने से क्या नारियल की तासीर चेंज हो जाती है, इसी के साथ थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाता है और बादाम और खसखस भी अंदर अच्छे से पक जाते हैं। अभी हम दूसरी प्लेट ले लेंगे और इस प्लेट के अंदर नारियल काट लेंगे, तो आराम से ये कट जाएगा। देखिए इजीली है ना, कट जाएगा। और इसे हमें इतना बड़ा बड़ा नहीं रखना है, इसे थोड़ा काट करके छोटा छोटा कर लेना है, जिसे पीसते समय आराम से पीस सकें इसे। इस तरह से आप काटेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि नारियल काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। इस तरह से मैंने पूरे नारियल को काट करके तैयार कर लिया है। इसको इस तरह छोटे छोटे पीस में काट के तैयार करें। अभी इसे हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, ये आधा है, बादाम को और खसखस को इसमें डाल देते हैं। यदि आपके मिक्सी का जार बड़ा हो तो एक साथ में पूरा ही पीस सकते हैं। आधा को मैंने डाल दिया है और आधे नारियल को इसमें डाल देंगे। यदि आप सर्दी के मौसम में बनाते हैं तो आपको ये दोनों डालने के बाद में थोड़ी काली मिर्ची डाल देनी है। काली मिर्ची लगभग एक टीस्पून जितनी है। ज़्यादा आप काली मिर्ची डालेंगे तो गर्म करेंगे और खाने में इतना स्वादिष्ट नहीं लगेगा। जो काली मिर्ची हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है, स्किन के लिए भी अच्छी होती है, ब्रेन के लिए भी अच्छी होती है। यदि किसी को हेडेक की प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी बहुत अच्छी है, पाचन के लिए भी बहुत अच्छी है। पर कोई भी चीज़ ज़्यादा नहीं खानी है। इसे लगभग एक टीस्पून जितना डाल रही हूँ। ये मैं काली वाली काली मिर्ची डाल रही हूँ जो कि सबके घर में मिल जाती है। यदि आपके पास सफ़ेद मिर्ची हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर उसको भी आपको एक टीस्पून डालना है। ये सर्दी के मौसम में बनाते हैं तो आपको इतनी चीज़ें ही डालनी है। तो गर्मी के मौसम अभी आने वाला है, इसलिए गर्मी के मौसम के लिए बना रहे हैं तो इसमें एक टेबल स्पून जितनी सौंफ डाल देते हैं।
सौंफ को कभी भी आप थोड़ा सा सेक के डालें या धूप में सुखा लें, उसके बाद में डालें तो अच्छी पीस के तैयार होगी। कि सौंफ की तासीर ठंडी होती है, इसलिए थोड़ा सौंफ ज़रूर डालें इसमें। और यहाँ पर मैंने क्वार्टर कप जितना गुलाब की सूखी पकौड़ियाँ ली है, तो सूखी पकौड़ियाँ पसारी की दुकान पे आराम से मिल जाती है, तो उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैंने क्वार्टर कप जितनी ली है। इसकी तासीर बहुत ठंडी होती है, तो गर्मी के लिए आप ये ज़रूर डालें। तो आधा आधा करके इसमें डालेंगे, आधा दूसरे बैच में डालेंगे। अभी ढक्कन लगा करके इसे पीस लेते हैं, खोल के देख लेते हैं। देखिए इस तरह से ये पाउडर बन जाता है। ये बहुत ही अच्छा पाउडर बनता है। इस समय इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। ये इतना स्वादिष्ट बन के तैयार होता है, बच्चे तो इसको बहुत ज़्यादा खाने की कोशिश करेंगे, पर मैं आपको बताऊंगी कितना आपको बच्चों को देना है। अभी इसे बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। पीसने के समय आप मिक्सी के जार को लगातार नहीं चलाएं, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा मिक्सी का जार, तो नारियल में से, बादाम में से तेल निकलने लग जाता है और उसके लम्स बन जाते हैं। ये आप देख पा रहे हैं अच्छा पाउडर बना है, इसमें लम्स नहीं बना है। यहाँ मैं आपको याद दिला देती हूँ, आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें जरूर बताएं। यदि आपको अच्छी लग रही है तो आप इसे लाइक करें। यदि यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे जब भी हमारा नया वीडियो आएगा आपके फ़ोन में घंटी बज जाएगी। यदि आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को follow कर सकते हैं। इस तरह से आप देख पा रहे हैं मैंने दोनों बैचेस को पीस करके तैयार कर लिया है और बहुत ही खुला खुला बन के तैयार हुआ। देखिए अभी लास्ट में इसमें हम 100 ग्राम जितनी मिश्री का पाउडर डाल देते हैं। मिश्री भी पसारी की दुकान पे आराम से मिल जाती है। ये धागे वाली मिश्री ली थी मैंने, आपके पास दूसरी मिश्री हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर धागे वाली मिश्री है गर्मी के दिनों में थोड़ी ठंडक देती है, तो वो आप डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यदि आपके पास मिश्री वगैरह नहीं हो तो शक्कर भी डाल सकते हैं। और सर्दी के दिनों के लिए बना रहे हो तो आप इसमें गुड़ डाल करके बना सकते हैं। गुड़ की तासीर गर्म होती है तो वो फायदेमंद रहेगा। मिठास आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने 100 ग्राम जितनी मिश्री को पीस करके डाला है। इस तरह से मेरी माँ हमेशा बना करके रखती थी। इस समय आप थोड़ा टेस्ट करके देख लें, यदि आपको मीठा कम लगे तो मिश्री को और भी पीस करके डाल सकते हैं। ये खाने में इतना स्वादिष्ट लगता है कि हमेशा मन करता है कि थोड़ा ज़्यादा ही खा लें, पर बहुत ज़्यादा नहीं खाना है इसको। मैं आपको बताती हूँ कितना कितना खाना है। यदि आप बच्चों को दें तो एक टेबल स्पून दे सकते हैं। उसके साथ में आप एक गिलास दूध दे दें। ये आपको दिन में एक बार देना है, जो कि बहुत ही फायदेमंद है। ये आप सुबह में ले सकते हैं नाश्ते के बाद में, या फिर रात को सोने से पहले ले सकते हैं। इसके साथ में एक गिलास दूध पीना जरूरी है। यदि आप बड़ों को देते हैं तो दो टेबल स्पून दे सकते हैं। पर ये चीज़ का ध्यान रखें, जो प्रेग्नेंट औरतें हैं वो इसका सेवन नहीं करें। बच्चा होने के बाद में वो इसे ज़रूर खा सकती है। इस तरह का पाउडर बना करके यदि आप लीक टाइट डब्बे में भर के फ्रिज में रखेंगे तो 20 से 25 दिन भी खराब नहीं होता है। इसमें गुलाब का, सौंफ का और नारियल का फ्लेवर इतना अच्छा आ रहा है, आप कोरा भी खाते हो तो बहुत अच्छा लगता है। तो आप भी अपने घर में बरसों से आजमाया हुआ नुस्खा ये ज़रूर ट्राई करें। फिर मिलेंगे ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।